Okay so welcome back to option trading only. मेरा नाम है prateek varshney. ये एक Trading Course है एब्सोल्यूट Beginners बंदे के लिए, लाइक जिसको ए बी सी डी भी नहीं पता, जिसको ये भी नहीं पता ट्रेडिंग क्या होता है, ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, ट्रेडिंग करते कैसे हैं, डीमैट अकाउंट लोग बोलते हैं कि खोलना पड़ेगा आपको, वो डीमैट अकाउंट होता क्या है, खुलता कैसे है, चार्ट कहाँ देखना है, जितने मन में सवाल है सारे इस कोर्स के अंदर कवर हो जाएंगे। Playlist के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, लेक्चर वाइज डिवाइडेड है, सारे देखते चले जाओ। ओके, पहली चीज़। दूसरी चीज़, यहाँ पे इस चैनल की जो आपको लैंग्वेज मिलेगी वो आपको ऐसी लैंग्वेज नहीं मिलेगी कि the price went shooting up, then there was a fake breakout, then the suddenly the demand got increased, the price went up, but again it fell down because the buyers got trapped and their SL got triggered and blah blah blah. ऐसी लैंग्वेज मिलेगी ही नहीं। यहाँ सीधा मिलेगा भाई प्राइस नीचे आ रहा था, सपोर्ट से टप्पा मार के ऊपर चला गया, प्राइस ऊपर जा रहा था, रेजिस्टेंस से टकरा के नीचे आ गया। इतनी फ्रेंडली लैंग्वेज में अगर आपको चीज़ें समझनी है तो ये चैनल आपके लिए, ये कोर्स आपके लिए। अगर आपको वही लैंग्वेज चाहिए, फेक ब्रेकआउट, एसएल हंटिंग और फैंसी वर्ड्स चाहिए तो ये चैनल आपके लिए नहीं। यहाँ फैंसी नहीं मिलती, यहाँ चीज़ें सिंपल मिलती हैं और ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो आप डायरेक्ट जाके करोगे ना तो आपको उसके रिजल्ट मिलेंगे। मैं गाड़ी बनाना नहीं, गाड़ी चलाना सिखाता हूँ, क्योंकि बना के क्या बनाने के लिए लोग बैठे हैं ना, वो उनकी टेंशन है, आपको क्यों टेंशन लेनी है। आप चलानी सीखो, खत्म करो, मौज लो। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में आना चाहिए कि भाई ये ट्रेडिंग क्या होती है, ट्रेडिंग का मतलब क्या है। ट्रेडिंग का हिंदी में मतलब होता है व्यापार, किसी चीज़ को खरीदना then उस चीज़ को बेच देना। जो इन दोनों के प्राइस का डिफरेंस होता है खरीदने और बेचने के, वो आपका प्रॉफिट या लॉस होता है। ट्रेडिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि सिर्फ प्रॉफिट होगा, भाई लॉस भी होगा, लॉस तो खूब होते हैं ट्रेडिंग में, कोई बड़ी बात नहीं है। बस हमारा टारगेट ये रहेगा कि जब हम प्रॉफिट करें तो बड़ा करें, जब हम लॉस करें तो छोटा करें, खत्म, इतनी सी बात है। ओके, आप इस तरीके से समझो, मान लो एक ए स्टॉक है, आपने उसको सौ रुपये में खरीदा और एक सौ दो रुपये पे बेच दिया, तो जो दो रुपये का डिफरेंस है वो आपका प्रॉफिट है। अब ट्रेडिंग में ना दो चीज़ें होती हैं, या तो सस्ता खरीद के महंगा बेच लो, या फिर पहले बेच दो उसके बाद खरीद लो दोबारा से। लेकिन अगर आपने पहले बेच दिया है तो वो ज़बरदस्ती आपको खरीदना ही पड़ेगा उसके बाद, चाहे उसका रेट कम हो गया हो चाहे बढ़ गया हो, मतलब वो प्रॉफिट भी करवा सकता है, लॉस भी करवा सकता है। इस तरीके से समझो, मान लो आपने सौ रुपये पे खरीदा और एक सौ दस रुपये पे बेचा, ये तो सिंपल है, दस रुपये का आपका प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे, सस्ता खरीदा महंगा बेच दिया। अगर आपने लेट से सौ रुपये पे पहले सेल कर दिया है, सौ रुपये पे पहले बेच दिया उस स्टॉक को, आपके पास नहीं है फिर भी आपने बेच दिया, वो आप कर सकते हो। जब आपको मैं डीमैट अकाउंट वाला टॉपिक समझाऊंगा उसमें आपको बताऊंगा कि वो आपकी हेडेक नहीं है, वो आप जिस भी ऐप को यूज़ कर रहे हो ट्रेडिंग करने के लिए वो उनकी हेडेक है, आपको उसमें सरदर्दी में पड़ने की जरूरत ही नहीं है। आपको बस इतना पता होना चाहिए कि आप सेल कर सकते हो उस चीज़ को, ठीक है। आपने सौ रुपये पे सेल कर दिया, प्रोवाइडेड कि आप उसको दोबारा खरीदोगे, आपको खरीदना ही पड़ेगा दोबारा, ठीक है। अब मान लो सौ रुपये से उसका प्राइस गिर के हो गया नब्बे रुपये और आपने नब्बे रुपये पे उसे तुरंत वापस खरीद लिया, तो ये जो दस रुपये आपने सस्ता महंगा बेचा सस्ता खरीदा तो भी दस रुपये का डिफरेंस आपका प्रॉफिट हो गया। लेकिन सपोज उसका प्राइस कम होने की जगह बढ़ गया, मान लो एक सौ नब्बे हो गया ये, तो ये जो नब्बे रुपये की हालत ख़राब हुई है ना आपकी, ये आपका लॉस होगा, क्योंकि आपने जब सेल करा है तो आप ये गारंटी दे रहे हो सामने वाले को कि मैं वापस खरीदूंगा ही खरीदूंगा। इंट्राडे ऑर्डर करोगे तो एक दिन का होता है। इंट्राडे मतलब होता है सुबह खरीदा दोपहर को बेचा, या सुबह बेचा दोपहर को खरीदा। मार्केट बंद होने से पहले वो ऑर्डर ऑटोमेटिकली आपका एग्जीक्यूट हो ही जाएगा। तो बेसिकली क्या होता है ट्रेडिंग में, जो आपकी जो इस जो अभी समरी मैं दूं अगर इस बात की, अभी एकदम से कंफ्यूज मत हो कि सर आपने दो तीन वर्ड ऐसे यूज़ कर दिए मेरे ऊपर से गए, टेंशन ना लो, सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अभी जो समरी निकलती है वो सिर्फ इतनी निकलती है कि दो पोजीशन होती है, एक होती है लॉन्ग पोजीशन, एक होती है शॉर्ट पोजीशन। लॉन्ग पोजीशन मतलब आपने किसी चीज़ को सस्ता खरीदा और जब उसका प्राइस बढ़ गया तो महंगा आपने बेचा, प्रॉफिट हो गया आपका डिफरेंस, ठीक है। दूसरी चीज़ होती है शॉर्ट पोजीशन कि आपने किसी चीज़ को महंगा बेचा और जब उसका प्राइस गिर गया तो सस्ते में वापस खरीद के आपका फिर से प्रॉफिट हो गया। तो इस कंफ्यूजन से हमेशा बचना कि सर जब मेरे पास है ही नहीं तो मैंने बेचा कैसे। अरे भाई आप बेच सकते हो, ये आपके पास ऑप्शन है। जब आप ऑर्डर प्लेस करना मैं आपको सिखाऊंगा कहाँ पे ऑर्डर कैसे होता है क्या होता है, उसमें सारी चीज़ें कवर होंगी, ठीक है। तो समरी ये है कि लॉन्ग पोजीशन भी बना सकते हो, शॉर्ट पोजीशन भी बना सकते हो, सिंपल। दूसरी चीज़, एक होता है वर्ड ट्रेडिंग, एक होता है वर्ड इन्वेस्टमेंट। ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट क्या फ़र्क है दोनों में, मैं बताता हूँ। ट्रेडिंग होती है इंट्राडे होती है एक दिन वाली, इंट्राडे बोलते हैं इसको, इंट्राडे, कि भैया सुबह खरीदा दोपहर को बेचना है, या सुबह बेचा दोपहर को खरीदना है। दूसरा होता है आपका B T S T, buy today sell tomorrow, कि आपने आज कोई चीज़ खरीदी या बेची, अगले दिन आपको वो ऑर्डर ख़त्म करना है, ये होता है बी टी एस टी, ठीक है। तीसरा होता है स्विंग ट्रेडिंग। स्विंग ट्रेडिंग मतलब हफ्ते दस दिन के लिए आपने कोई पोजीशन बनाई, उसका प्राइस बढ़ गया तो प्रॉफिट बुक करा लॉस बुक करा, वो आपकी मर्जी है। स्विंग ट्रेडिंग का बेसिकली टाइम ड्यूरेशन रहती है सात से दस दिन के अराउंड मान सकते हो आप, ठीक है। बेसिकली ट्रेडिंग में आप जो भी पोजीशन बना रहे हो वो एक महीने के अंदर अंदर के लिए बना रहे हो, या तो सेम डे के लिए बना रहे हो इंट्राडे, या अगले दिन के लिए बना रहे हो, या अगले हफ्ते दस दिन दो हफ्ते के लिए बना रहे हो, बस ये होती है trading. Investment on the other hand कम से कम एक साल से ऊपर के लिए इन्वेस्टमेंट बोला जाता है। एक साल तो बहुत छोटा बता रहा हूँ, जब कोई बंदा ढंग का इन्वेस्ट करता है तो वो पाँच से छः साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करता है ढंग से, ठीक है। तो ये दोनों का डिफरेंस है। लॉन्ग टर्म अगर किसी को कुछ करना है तो उसको इन्वेस्टमेंट बोला जाता है, शॉर्ट टर्म किसी को कुछ करना है तो उसको ट्रेडिंग बोला जाता है। अब मेरा जो स्पेशलाइजेशन फील्ड है वो इन्वेस्टमेंट नहीं है। ऐसे बहुत लोग होंगे जो मेरे से अच्छी इन्वेस्टमेंट एडवाइस आपको दे सकते हैं, मैं इन्वेस्टमेंट एडवाइस तभी देता ही नहीं किसी को। मेरा सीधा हाथ जो बैठा हुआ है वो है ट्रेडिंग पे, और उसमें भी सबसे खतरनाक वाली ट्रेडिंग होती है इंट्राडे। और इंट्राडे के अंदर भी जब टाइप्स आते हैं तो उसमें होता है एक फ्यूचर एंड ऑप्शंस। मेरे पेज का नाम है Optiontradingonly, क्योंकि मेरा स्पेशलाइजेशन ही ऑप्शंस में है। ऑप्शन बाय करना, सेल करना, सारी चीज़ें क्या होती हैं, क्या मतलब होता है, वो आपको आगे के लेक्चर्स में पता चलेगा। इसमें आपका बस मुझे बेसिक क्लियर करना था, क्योंकि बिगिनर बंदे के मन में यही डाउट नहीं आज तक क्लियर होता कि सर मैं तो सिर्फ खरीद सकता हूँ, आपने बेच कैसे दिया। अरे भाई बेचना भी अलाउड है, और ये आज से नहीं बहुत पहले से अलाउड है।
तो इस कंफ्यूजन को क्लियर करो, ठीक है। आई होप आपको कुछ क्लैरिटी मिली होगी। अगले, अगला जो लेक्चर होगा उसमें हम क्या डिस्कस करेंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे डीमैट अकाउंट को, कि ट्रेडिंग स्टार्ट करने से पहले आपको डीमैट अकाउंट खोलना पड़ता है, वो क्या होता है और कैसे खोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे फिर chart reading, how to start, सारी चीज़ें कवर होंगी। ओके, तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा और ये बिगिनर कोर्स आपको अच्छा लग रहा हो तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब सब करो। जो लोग मेरे telegram ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं उसको कुछ नहीं करना, गूगल पे जाके सर्च करना option trading only dot in, मेरी वेबसाइट पे ये आपको इतना बड़ा बड़ा दिखेगा, join our free Telegram group. Live market के अंदर बैठ के मैं आपको सारे अपडेट्स देता हूँ, कहाँ पे ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है, कहाँ पे रिस्की हो सकता है ट्रेड, कहाँ पे प्रॉफिट लॉक करना है, वो सारी चीज़ें। आप इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से एक पेज आएगा, व्यू इन telegram पे क्लिक करके आप मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हो, फ्री है ये telegram ग्रुप। अगर किसी को इस लिंक में भी प्रॉब्लम आए, आपको कुछ नहीं करना, telegram खोलना अपने फ़ोन में, सर्च पे जाना और लिखना Optiontradingoriginal, ये स्पेलिंग होनी चाहिए एग्जैक्ट। अब आप देखोगे साथ में कुछ फेक कॉपीज़ भी आ जाते हैं, तो इनसे बच के रहना। जिसके यूज़र नेम की एग्जैक्ट स्पेलिंग ये हो Optiontradingoriginal, वो ही मैं हूँ ऑब्वियसली, क्योंकि एक यूज़र नेम के साथ मल्टीपल पेजेस नहीं हो सकते। अब जैसे किसी ने वन एक्स्ट्रा लगा दिया, कोई कोर्स लगा रहा है, कोई ओरिजिनल कर रहा है, डबल एल लगा रहा है, ये सब पागलपने छोड़ दो, फेक है ये सब। सिर्फ एक पेज असली है और पेज की ना शक्ल पे पता चल जाता है कौन सा असली है कौन सा नकली है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैंने ज्वाइन चैनल पे भी क्लिक कर दिया, येलो जी कर दिया मैंने ज्वाइन चैनल। अब आप नोटिस करो यहाँ पे सारे वॉइस नोट्स मेरे हैं, सारी इमेजेस मेरी हैं, व्यूअरशिप से पता चल जाता है, पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह हज़ार व्यूज़ हैं, तो नकली पेज के इतने व्यूज़ तो नहीं होंगे, तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा, ठीक है। और आपको और वेरीफाई करना हो तो इस पर भी क्लिक कर लेना। यहाँ पे आपको ये जो डिस्क्रिप्शन दिख रहा है ना, एग्जैक्ट यही डिस्क्रिप्शन आपको मिलने वाला है, इसके अलावा कोई भी डिस्क्रिप्शन नहीं होगा। अगर इसके अलावा कुछ भी है तो वो फेक है। यूज़र नेम एग्जैक्ट यही है, डिस्क्रिप्शन ये है। बाकी आप यार इतने तो समझदार हो, ऐसे छोटे बच्चे की तरह क्यों ही बता रहा हूँ मैं आपको, मुझे पता है आप लोग बहुत स्मार्ट हो। चलो अब मिलते हैं अगले लेक्चर में, ओके बाय।